हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। यहाँ पे हमने पुराने कढ़ाई को चेंज करके हम मंगाए हैं non stick कढ़ाई। तो चलिए सबसे पहले बताते हैं कि कढ़ाई इस्तेमाल करने से पहले हमें क्या करना चाहिए। तो हम इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लें, वो भी कॉटन कपड़े से हम सफाई करेंगे इसका। हम कभी भी जाली का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ध्यान रहे कि हम इसे अच्छी तरह साफ़ करके ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सफाई कर लिए हैं और यहाँ पे गर्म पानी लिए हैं। थोड़ी देर के लिए हम गर्म पानी इसमें डाल के छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद हम इसे फेंक देंगे पानी को और फेंकने के बाद हम इसे ऑयल थोड़ा लेंगे और ऑयल लेने के बाद हम इसे फैला लेंगे चारों तरफ। ऐसे जब भी इस्तेमाल करें तो ये ट्रिक ज़रूर अपनाएं, इससे हम लोग का कढ़ाई ख़राब नहीं होगा। देखिए हम पूरे तावे में इसे कढ़ाई को फैला लिए हैं। फैलाने के बाद हम एक
टिश्यू पेपर से हम इसे साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद देखिए हम गैस जला रहे हैं और ऑयल थोड़ी थोड़ा लगा है इसमें, तो गैस पे हम रखे हैं बर्तन को, कढ़ाई को, और फिर हम इसमें तेल को डाले हैं। डालने के बाद हम इसमें बना रहे हैं गर्मा गर्म पकौड़े। तो ये देख सकते हैं कि कभी इस्तेमाल करें तो जो टिप हमने अपनाया है वो टिप्स आप भी अपनाएं और फिर non stick कढ़ाई में कोई भी चीज़ बनाएं। तो ऐसे हम लोग का कढ़ाई ख़राब होने वाला नहीं है और लंबे समय तक चलेगा। तो यहाँ पे कभी भी स्टील का
स्टील का चम्मच ना इस्तेमाल करें। यहाँ पे हमने लकड़ी का जो चम्मच होता है ये छानने वाला होता है, उसी से हम इसे का इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे हमारा non stick कढ़ाई लंबे समय तक चलेगा। और अगर आपके पास ना हो तो कोई कोई भी प्लास्टिक का चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कभी भी स्टील का चम्मच इसमें इस्तेमाल ना करें। इससे हमारा कढ़ाई लंबे समय तक चलेगा। और ये देख सकते हैं तेल की भी बचत हो रही है। तो आप भी अपने इस्तेमाल करें non stick कढ़ाई। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.